शली बढ़ते हैं खबरों में आगे और इसे भी उश्या एक बड़ी खबर आ रही है सामने इस वक्त की बड़ी खबर ग्वालियर से जहां जीवा जी विश्य विद्याले का नर्सिंग मार्क शीट कांड याचिका करता पर हाई कोट ने लगाया 50,000 का जुर्माना पूर्वकारे परिश्या सदर से के पी सिंग और अनुप अगरवाल पर ये जुर्माना लगाया गया है नर्सिंग मार्क शीट कांड के साथ हुआ था स्विमिंग पूल घोटाला मल्टी आर्ट कॉम्प्लेक्स में अन्यमेताओं को लेकर ये याचिका दी गई थी ग्वालियर से ये बड़ी खबर आ रही है सामने जहां जीवाजी विश्व विद्याले के नर्सिंग मार्क शीट कांड से जुड़ी ये बड़ी जानकारी जहां पर याचिका करता पर अब हाई कोट ने लगाया पचास हजार रुपए का जुर्माना पूर्वे कारे परिशा सदस्त के पी सिंग और अनूप अगरवाल पर ये जुर्माना लगाया है नर्सिंग मार्क शीट कांड के साथ हुआ था स्मिमिंग पूल घोटाला मल्टी आर्ट कॉंपलेक्स में आनियम में ताउं को लेकर ये याचिका अधी गई थी ग्वालियर से ये बड़ी खबर जहां जीवाजी विश्वे द्याले का नर्सिंग मार्क शीट कांड याचिका करता पर हाई कोट ने लगाया 50,000 रुपे का जुर्माना पूर्वे कारे परिश्वत, सदस्य, केपी स्तिंग और अनूफ अधरवाल पर ये जुर्माना लगाये गया है नर्सिंग मार्क शीट कांड के साथ वाथा स्मेमिंग पूल खोटाला मलती आर्ट कॉंप्लेक्स में आनियमे साउं को लेकर याचिका दायर की गई थी पूर्वकारे परिश्वत, सदस्य, केपी सिंग अनूफ अधरवाल पर जुर्माना लगाये गया नर्सिंग मार्क शीट कांड के साथ हुआ था स्विमिंग पूल खोटाला मलती आर्ट कॉंप्लेक्स में अनियमे ताउं को लेकर दायर की गई थी याचिका तमाम अपडेट के साथ समवादाता संतोष सिंग हमारे साथ जुड़ गया है संतोष क्या कुछ जानकारी आपके पास पूरे मामले को लेकर क्योंकि आपको याचिका करता पर ही यहां पर 50,000 का जुर्माना लगाया गया है जी बिल्कुल अपुर्वा इस मापुरे मामले में कली यह आदे सुने और ओर्डर सीट भी निकलाई है और इसमें 15,000 का जुर्माना लगाया गया है यह पूर्व जो सदस हैं सर केपी सिंग और अलू पक्रवाल यह दोनों पूर्व कारपरिशा सदस रहें जीवाजी, बश्व जालेके इन्होंने यह कियाची का लगाई थी उन्होंने नसी, मार्शी कांध कान के शास्रा शेने बिठा लहाँ और कई गलत पाए गए इसके बाद फिर नियाले ने इनको पचास एयार रुबे का दंड लगाया है और अगर बात की जाया तो ये पूरा मामला दोजार उन्टीस से जोड़ा हुआ है जी बिल्कुल अब आगे इस पूरे मामले में क्या कुछ आक्शन लिया जा सकता है इसके लिए जिस तरह से अभी पचास एयार रुबे की जो फोच लगाई है अब दोनों ही जो ईसी मेंबर हैं नियाले की तरण ले सकते हैं या फिर उनको जो जुर्माना इन पर लगाया गा है वो इसको भरना पड़ाएगा फिलाल इस पूरे मामले में दोनों ही जी मेंबर हैं उनको नोटीस जोड़ा सुचना दे दी गई है लेकिन कल जब नियाले की सुनवाई हो रही थी जोड़ां ये वहाँ नियाले में उपक्षित नहीं हुए लेकिन फिलाल इसके जो बगील थे उनको इस तरह की जानकारी बिश्ची कही है बहुत शक्रीया संतोष अस पूरी जानकारी के लिए